नमस्कार, आदाब, सस्रियकाल, आप सबका स्वागत है, वंदन करता हूँ, अभिनन्दन करता हूँ, संगीत के प्रेमियों की इस सभा में जिसका नाम है सुहाना सफर विद अनुकपूर, सिर्फ 92.7, बिग एफिम पर, ये प्यासों की प्रेम सभा है, यहां समहल कर आना जी जो भी आये यहां किसी का हो जाए दीवाना जी, ऐसा बरसे रंग यहां पर, जनम जनम तक मन भीगे, सावन बिना चुनरिया भीगे, फागुन बिना भवन भीगे, ऐसी बारिश हो यहां पर, बचे न कोई ठिकाना जी, जो भी आए यहां किसी का हो जाए दीवाना जी ये प्यासों की प्रेम सभा है यहां समहल कर आना जी आपके मनुरंजन के लिए गीतों के साथ जो कथाएं हैं उनमें से एक है कि जब प्रभात स्टूडियो की नीव खुद वी शांताराम ने रखी थी तो क्यों उसी स्टूडियो से उन्हें अलग होना पड़ा क्या था कारण प्रभात स्टूडियो को छोड़ कर जाने का यह मैं बताऊंगा और बताऊंगा बांगला और हिंदी फिल्मों की सुपरस्टार सुचित्रा सेन के बारे में फिल्मों से सन्यास लेने के बाद जब सुचित्रा सेन ने किसी भी पब्लिक फंक्शन और प्रोग्राम में जाना बंद कर दिया था तो वो कौन से दो मौके ऐसे थे जब सुचित्रा जी आम जनता के बीच आ गई इसकी साथ आज की सभा में किस्से होंगे के आसिफ के सुराब मोदी और कवी पदीप के तो करते हैं आघाज आज की महफिल का और निकल पढ़ते हैं सोहान सफर पर आज के सुहाने सफर की इप्तदा मशूर निर्मातन रदेशक और अभनेता वी शानताराम से जुड़े एक किस्से से आज से कुछ 40-50 साल पहले भारत में संसकार, परंपराओं, नियम कायदों की अंदेख ही आज के मुकाबले बहुत कम की जाती थी इमानदारी थी, सद्चरित्रता थी, शर्मोहया थी, लज्जा थी और इनहीं की वज़ा से शायद उस समय का समाज और समाज में रह रहे अधिकतर लोगों के चरित्र काफी साफ सुत्रे हुआ करते थे आज में आपको भारती संस्कृती और मान मर्यादा परंपराओं में विश्वास रखने वाली एक फिल्म कमपनी से जुड़ा किस्सा सुनाना चाहूँगा ताज्यूप की बात है फिल्मी लोगों को समाज के तथा कतित कुछ शरीफ लोग कहते हैं अरे ये तो ऐसे ही हैं लेकिन फिल्मी कमपनी का मुरालिटी पे कायम रहने का किस्सा 1930 और 40 के दशक में पुणे में एक मशूर फिल्म कमपनी हुआ करती थी नाम था प्रभात फिल्म कमपनी प्रभात फिल्म का निर्माण किया था मशूर निर्माता निर्देशक और अभिनेता वी शांताराम और उनके चार साथियों ने प्रभात फिल्म कंपनी के बैनर तले मराठी की पहली टॉकी फिल्म आयोध्याच राजा और भारत की दूसरी रंगीन फिल्म सैरंधरी के अलावा अमरत मंथन, धर्मात्मा, अमर जोती, संत्तुकोराम, दुनिया नामाने, गोपाल कृष्ण, आदमी, संत्ग्न्यानेश्वर और पडोसी जैसी मशूर फिल्में बनी थी, इन फिल्मों में से जादा तर फिल्मों का निर्देशन वीशांताराम ने किया था, लेकिन संस्थापक सदत से होते हुए भी, 1942 में वीशांताराम को अपनी इस कंपनी को छोड़ना पड़ा, जिस पौधे को सीचा था, दरख् का ही साया छोड़ना पड़ा, कारण कंपनी के नियमों का उलंगन, दरसल प्रभात फिल्म कंपनी के सभी संस्थापक महराश्टियन थे, माराठी भाशी थे, पूरी तरह से भारतिये परंपराओं और संस्कृती में दढ़ आस्था और विश्वास रखने वाले लोग थे, इन सभी ने मिलकर कंपनी के लिए कुछ खास विशेश नियम बनाये थे, जिनका पालन करना हर एक का प्रथम करतवे हो जाया करता था, पहला नियम ये था कि प्रभात फिल्म कंपनी से जुड़े सभी लोग सद्द चरित्रता का पालन करेंगे, चरित्रवान होंगे, नेति जाएगी, और इन दोनों ही नियमों के पालन में वी शांताराम असफल हो गए, हुआ यू था कि साल 1941 में वी शांताराम ने प्रभात के बैनर में फिल्म पड़ोसी शुरू की, तो उसमें हीरोईन के लिए लिया उन्होंने एक नई अभिनेतरी को, जिसका नाम था जैश्र फिल्म की शूटिंग के दोरान ही जैश्री और वी शांताराम के बीच में हो गया प्यार, और दोनोंने कर ली शादी, वी शांताराम और जैश्री की शादी से प्रभात में खलबली मच गई, क्योंकि वी शांताराम पहले से ही शादी शुदा थे, और उनकी पतनी का नाम विमलाताई, जिन से उन्होंने 1922 में शादी की थी, इनी विमलाताई की सुपत्री हैं, मधुरा जसराज, पंडिजसराज की पतनी, दुरगा जसराज की माँ, वापस आते हैं वीशांताराम पे, अब पहले नियम के मताबिक पतनी होते हैं, दूसरी से शादी करना उच्छरं पर प्रभात छोड़ने का दबाओ बनाया, उधर कंपनी के बाकी लोग भी वीशांताराम की शादी का विरोत कर रहे थे, सो मजबूरन वीशांताराम को अपनी ही बनाई प्रभात फिल्म कंपनी को छोड़ने का फैसला लेना पड़ा, ये उस वक्त के लोग थे जहां नैत आदमी को भी जुकना पड़ता था, चाहे वो वीशांताराम भी क्यों ना हो, वापस आकर बताऊंगा कि फिल्मों से सन्यास लेने के बाद जब सुचितरा सैन ने किसी भी पब्लिक फंक्शन और प्रोग्राम में जाना बंद कर दिया था, पूरी तरह से अवोइट कर दिय बैन कर दिया पब्लिक अपिरियंस, तो वो ऐसे कौन से दो मौके थे जब सुचितरा सैन आम जनता के बीच आई, सुचितरा सैन के जीवन की ये घटना आपको सुनाओंगा बस थोड़ी ही देर में, आप सुनते रहें सुहाना सफर विद अनुकपूर, सिर्फ 92.7 बिग ए फिल्मों की एक बहुत बड़ी स्टार सुचितरा सैन, 1953 से 1978 के 25 सालों के करियर में, सुचितरा सैन ने कुल 54 बंगला फिल्में की, उत्तम कुमार उनकी जोड़ी को बॉक्स आफिस पर शोर शॉट हिट की ग्यारंटी माना जाता था, सुचितरा सैन की 54 बंगला फिल्मों में से 30 में उत्तम कुमार ही उनकी हीरो थे, सुचितरा ने बंगला फिल्मों के अलावा साथ इंदी फिल्मों में भी काम किया, देवदास, मुसाफिर, चंपकली, बंबई का बाबू, सरहद, ममता और आधी, जब वो फिल्म इंडस्ट्री में एक्टिव थी तो आम जंता में उनको लेकर बहुत दिल्चस्पी थी, वैसे भी आम लोग फिल्मी कलाकारों में, फिल्मी स्टार्स में बहुत दिल्चस्पी रखते हैं और वो अगर आम लोग हिंदुस्तानी हो तो पर क्या बात है, तो यह आम लोग उनके बारे में जानना चाहते थे, पढ़ना चाहते लोग उन्हें देखने के लिए खटे हो जाते थे और सुचित्रा सेंट भी अपनी पब्लिक लाइफ में बहुत एक्टिव थी मगर साल 1978 में अभिनेता सौमत्र चटर जी के साथ आई बंगला फिल्म प्रोणय पाश के फ्लॉप होने के बाद ना सिर्फ उन्होंने फिल्मों स सन्यास ले लिया बल्कि पब्लिक लाइफ से भी किनारा कर लिया किसी पब्लिक फंक्शन या गेट तोगेधर में जाना बंद कर दिया प्रेस पब्लिक सब बॉयकॉट उनके बारे में कहा जाता है कि फिल्मों से सन्यास लेने के बाद अपने आखरी वक तक यानि पैती साल उनों तक वो किसी भी बाहर के वक्ती से नहीं मिली, किसी फंक्शन में शामिल नहीं हुई, शादी ब्याहा में नहीं गई, कहीं नहीं गई, सिवाए दो मौकों को छोड़ कर, पहला मौका था जब वो उत्तम कुमार के निधन पर 24 जुलाई 1980 को उनके मृत शरीर पर फूल माल चड़ा कर, कुछ सेकिंड के लिए वहां रुक कर, चली गई, इस से पहले की लोगों को उनके आने की भनक पड़ती, और दूसरा मौका वो था जब 1982 में, कॉलकता फिल्म फेस्टिवल में, कभी कबार छुपकर फिल्म देखने चली जाया करती थी, आप यकीन नहीं करेंग क्योंकि उन्हें ये पुरुसकार लेने के लिए दिल्ली के समारों में हिस्सा लेना पड़ता, उनकी इस तरह से जनता से दूर हो जानी के कोई बड़ी वजह तो सामन नहीं आई है, मगर ये सच है कि उन्होंने फिल्मों से सन्यास लेने के बाद, पबलिक प्रेस सबसे किन आरा कर लिया था, यहां तक कि जब सुचितरा सेन का निधन 17 जनवरी 2014 की सुभा कोलकता के एक अस्पताल में हुआ, तब भी उनकी इच्छा को देखते हुए, अस्पताल ने बाहरी लोगों को उन तक पहुँचने नहीं दिया, सुचितरा सेन की तरह हमारी फिल्म अंड़ के आसिफ कभी अपने काम में समझोता नहीं किया, और इसी वज़ा से उन पर प्रोड्यूसर के पैसेों को बर्बाद करने के इलजाम भी लगे, मगर क्या के आसिफ जब खुद अपनी फिल्म प्रोड्यूस कर रहे थे, तब भी उनका एटिचुड ऐसा ही था, हर काम परफ सुनते रहे रेडियो का नंबर वन शो, सुहाना सफर विद अनुकपूर, सिर्फ 92.7 बिग एफेम पर सुहाना सफर के इस पड़ाओं में मैं आपको सुनाओंगा किस्सा के आसिफ का, मुगले आजम को देखकर ये बात जाहिर हो जाती है कि के आसिफ ने फिल्म मेकिंग में किसी तरह का समझोता नहीं किया, भले ही फिल्म को बनने में नौ-दस साल से ज़ादा का वक्त लग ग सुना की, उनके बारे में अखबारों और मैगजीन्स में इस तरह की बाते चपती थी कि ये सरफिरा डिरेक्टर प्रड्यूसर के पैसे को पानी की तरह बहा रहा है, अभी फिल्म आधी भी नहीं बनी है, मगर दो फिल्मों के बराबर पैसा खर्च हो चुका है, किसी ने प परफेक्शनिस्त है, वो ही बने रहे, 1960 के दशक की शुरुआत में जब के आसिफ ने गुरुदत और निम्मी को लेकर लैला मजनू की प्रेम कहानी पर फिल्म लव एन गॉड शुरू की, तो बीच में ही गुरुदत के गुजर जाने से फिल्म अटक गई, कुछ सालों बा जानी के फवारे लगे हुए थे, उंटों के काफले का बंदुबस भी था, सीन कुछ ऐसा था कि कुछ मौलाना कैस यानि मजनू की जाद करते हैं, मैं आपको बता चुका हूँ के मजनू का मतलब क्या होता है, अरबिक में मजनू का मतलब होता है, दीवाना, पागल, लेकि मजनू का जो नाम था, उसका नाम था कैस, कैस बिन आमरी, कैस सन अफ आमरी, तो सीन कुछ ऐसा था, कि कुछ मौलाना कैस से पूछते हैं, उसकी मेंटल स्टेबिलिटी की जाज करना चाहते हैं, कि पागल तो नहीं है, इसके लिए वोसे आइना दिखाकर पूछते हैं, कि शीशे में अक्स किसका है, उसी वक्त पीछे चज्जे पर लैला आ जाती है, जिसका अक्स आइने में पढ़ता है, और कैस यक बयक चिल्ला पढ़ता है, हाई लैला, अब इस शॉट के लिए गंटो तैयारी हुई, गंटो लाइटिंग हुई, और फाइनली जब सब सेट हो ग आत में पकड़ी सिगरिट का एक गहरा कश लिया और कड़कती आवाज में बोले, पैक आप, सेट पर, साप सूंग गया हो, सन्ना टाचा गया, लोगों की समझ में ही नहीं आया कि आखिर बात क्या है, कि आसिफ ने संजीव कुमार के कंधे पर हाथ रखा, और बोले, तुम उस तमाम तैयारियों पर 80,000 रुपया खर्च हुआ था, जो एक मिनिट में बेकार हो गया, ये घटना साबित करती है कि के आसिफ एक परफेक्शनिस्ट डिरेक्टर थे और वो परफेक्शन के लिए किसी भी हद तक जा सकते थे, पैसा गहर का हो या अपना परफेक्शन च बात्चीत हुई और इसी बात्चीत में कवी प्रदीप को चुब गई सोहराब मोधी की एक बात और उन्होंने कर दिया इनकार काम करने से, इस किस्से का खुलासा करूँगा थोड़ी देर में आप सुनते रहें सुहाना सफर विद अनुकपूर 1930 और 1940 के दशक का एक बहुत बड़ा नाम था सुहराब मोधी सुहराब मोधी ना सिर्फ मशूर अभिनेता थे, बलकि एक बहतरीन, most successful producer, director भी थे उन्होंने मिनर्वा मूवी टोन के बैनर में कई फिल्में बनाई, जैसे पुकार, सिकंदर, पृत्वीवल लव और जहासी की रानी बड़े बजट की फिल्में हुआ करती थी, historical फिल्म, इसके अलावा कुंदन, जेलर और मिर्जा गालिब जैसी मशूर फिल्में भी इन्हीं के बैनर मेंनर्वा के तले बनी थी सहराब मोदी बहुत रौबदार इनसान थे, बड़े कड़क आदमी थे, यहां तक कि उनके जमाने के बड़े बड़े लोग उनसे आँख से आँख मिला कर बात करने की भी हिम्मत नहीं कर पाते थे, ऐसे ही उनका डायलॉग डिलिवरी का चलन हुआ करता था उनकी शान और शौकत का ये आलम था कि कमाल अम्रोही जैसे लोग भी उन्हें अपने लिखे हुए डायलॉग सुनाने के लिए उनके पीछे पीछे चला करते थे एक बार इन्हीं सोहराब मोदी ने अपनी फिल्म जहांसी की रानी के गीत लिखने के लिए बुलाया कवी प्रदीप को प्रदीप जी ने अपने एक इंटर्व्यू में इस घटना का खुलासा करते हुए बताया था कि जब वो सुहराब मोदी के कमरे में पहुँचे तो उनके कैबिन की सजावट देखकर दंग रह गये बेहत शांदार कैबिन था और सुहराब मोदी बड़ी सी मेज की पीछे एक आलिशान कुरसी पर बैठे हुए थे सुहराब मोदी ने बुलंद आवाज में प्रदीप जी से कहा जहांसी की रानी के गीत आप लिखेंगे स्क्रिप्ट में गानों का नेचर लिखा हुआ है उन्हें कैसा होना चाहिए ये भी स्क्रिप्ट में बताया गया है आपको सिर्फ वैसा ही लिखना है धुने तैयार है बस उनमें शब्द बिठा दीजिए You can go now सहराब मोदी का इस तरह बोलना और इस तरह का अपमान जनक एटिटूट दिखाना प्रदीप जी को बहुत बुरा लगा और किसी भी खुद्दार सौभिमानी आदमी को इस तरह से बोली गई बात बिल यकीनन बुरी लगेगी उन्होंने पलट कर सहराब मोदी को जवाब दिया मोदी साब जब आप सभी कुछ कर चुके हैं तो मुझे बुलाने की क्या जरूरत थी नमस्कार धन्यवाद जहिन और ये कहकर वो वापस निकल गए प्रदीप जी पताते थी कि कमरे से बाहर निकलते वक्त उनके कानों में सहराब मोदी की सिर्फ इतनी सी बात पड़ी थी जहांसी की रानी जैसी पिक्चर को ठुकरा कर बहुत पच्चता हो गए लेकिन स्वाविमानी के स्वाविमान पर जब आच आती है तो वो किसी चीज की परवा नहीं करता है प्रदीप जी भी बगैर परवा की सीधे बाहर निकल आये अब हुआ यूँ कि जब फिल्म बनी तो पच्चताना प्रदीप को नहीं बलके खुद सोहराब मोदी को पड़ा हुआ यूँ कि उन्होंने प्रदीप जी की जगा गीत लिखवा है पंडित राधिशाम से संगीत वसंदिसाई का था मगर ये फिल्म जहांसी की रानी इतनी बुरी तरह से फ्लाप हुई कि सोहराब मोदी को अपना स्टूडियो ही नहीं बलकि घर का सामान तक बेश देना पड़ा इस फिल्म से हुए नुखसान की रिकवरी करने के लिए समय बड़ा बलवान भया इसलिए सोच समझ नादान समय बड़ा बलवान घमंड गुरूर रावन का नहीं रहा तो सहराब मोदी क्या थे बात करेंगे बरसात के गानों की ये नया सेग्मेंट शुरू हो चुका है लोगों ने हमें बड़ा अच्छा रिस्पॉंस दिया है पिछले एपिसोड में हम बता चुके हैं कि दो तरह के गाने आपके सामने पेश करेंगे एक तो जिसमें बरसात का जिक्र है कविता के माध्यम से और विज्वली भी बरसात है दूसरा गीत है कि जिसमें बरसात तो है लेकिन बरसात का जिक्र नहीं है लेकिन आज मैं जो गीत आपके सामने पेश करूँगा ब्रेक के बाद उसमें content भी बारिश का है, visual भी बारिश का है, पूरी तरह से ये एक बरसात का गीत है, बताऊंगा थोड़ी देर में गीत कौन सा है, आप सुनते रहें सुहाना सफर विद अनुकपूर, सिर्फ 92.7 सिर्फ 92.7 बिग एफेम पर इसमें कहीं भी कोई बारिश नहीं है, अगर गौर से visual देखेंगे, तो बहुत ज़ादा हवा भी चलती हुई नहीं दिखाईती रही है, लेकिन अब जो मैं गीत आपको सुनाऊंगा, उसमें content और visual दोनों में compatibility है, एक दूसरे के पूरक हैं, जो बोल हैं गीत के, वैसा ही इस फिल्म का नाम है परक, गीत के बोल हैं ओ सजना बर्खा बहार आई, written by शैलिंद्र, composed by सलिल चौधरी, and sung by ग्रेट लता मंगेशकर, and picturized on another great साधना, इसका जो बांगला वर्जन है, वो भी साधना जी के उपर ही पिक्चराइज हुआ है, नाजेव ना, ये फिल्म डिर इखने का आपको मौका मिले, तो आप देखेंगे साधना जी ने सिर्फ एक टिक्की लगा रखी है, माथे पे एक बिंदिया है, एक साडी पहनी हुई है, गाउं का सेट लगा हुआ है, भरपूर बारिश है, ओ सजना बर्खा बहार आई, पत्तों के शौठे, पत्तों के उ जरित्र चितरन किया है, वो अविस्मर्णी है, ये गाना कमाल का गाना है, ओ सजना बर्खा बहार आई, और इतनी सुंदर लगी है साधना जी, इतनी सुंदर लगी है, मैं आजकल की जो हीरोइन्स हैं, उनसे अगर वो सुने तो उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि इतना मेक साधी सिंपल सी साधी पहनी हुई है, भारती नारी जब साधी पहनती है और माथे पर बिदिया लगा लेती है, यार तो बड़ा अजीब सा लगता है, उसके आगे फिर दोनों जहान की अपसराएं थोड़ी सी फिल्म के लिए मिला, बेस्स सपोर्टिंग एक्टर का फिल्म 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 के लिए लेकिन अवार्ड चला गया मुखले आजम को, और आखिर में बिहार से एक पत्र मिला है सुनील कुमार जी का, और उन्होंने एक प्रश्न पूछा है, गुरुदत और वहिदा रह्मान की जोड़ी की आखरी फिल्म कौन सी थी और इन दोनों की रिष खत्म क्यों हुए? बिहार के सुनील कुमार जी को जवाब दूँगा थोड़ी ही देर में, वापस लोटूँगा, आप सुनते रहें सुहाना सफर विद अनुकपूर, सिर्फ 92.7 बिग एफम पर बिहार के सुनील कुमार जी ने एक सवाल पूछा है, गुरुदत और वहिदा रह्मान की जोड़ी की आखरी फिल्म कौन सी थी और उन दोनों की रिष्टे खत्म क्यों हुए? सुनील कुमार जी पर गुरुदत और वहिदा रह्मान की जोड़ी की आखरी फिल्म साहब बीबी और गुलाम थी जो 1962 में रिलीज हुई थी, ये फिल्म गुरुदत फिल्म्स के बैनर में बनी थी और इसके डिरेक्टर अबरार अलवी थे, लेकिन जिस फिल्म में वहिदा जमाने की यारी, बिछले सभी, बारी बारी, संगीत स्टी वर्मन का गीत लिखे थे कैफी आजबीने, सवाल के दूसरे हिस्से का जवाब, आपने पूछाए का वहिदा रह्मान और गुरुदत की रिष्टे क्यों खत्म हुए, तो इसके बारे में बहुत सारी बातें पहल आपके अनुसार गुरुदत को एक पॉइंट पर जब पता चला कि उनकी पतनी गीता उनसे जूट बोलकर किसी और के साथ छुट्टियां बिताने चली गई हैं, तो उन्हें अपनी शादी शुदा जिंदगी, मैरिड लाइफ, शेटर्ड होती नजर आई, और उन्होंने अचानक ही वहीदा से दूरियां बनाना शुरू कर दिया, अब रार अल्वी के कहे अनुसार इन दोनों की रिष्टे तूटने की वज़ा से उनकी फिल्म का क्लाइमिक सीन भी अटक गया था, फिल्म का नाम था चौदवी का चान, खैर पबलिकली कभी भी किसी मंच पर चुपाये नहीं चुपते, गाहे, बगाहे, फिल्म इंडस्ट्री में इन दोनों के बारे में अफवाओं का बाजार हमेशा गर्म रहता था, मैं वहीदा रह्मान के इनकार की वज़ा समझ सकता हूं, जब वो सेटल हो गई कमल जीत के साथ, तो बात बनती नहीं थी, मैं अब ही वहीदा रह्मान से कोई पूछ भी लेता, तो उनको मेरे हसाब से कहना चाहिए था, कि मैं इस बारे में कोई भी बात नहीं करना चाहती हूं, बात खतम हो गई, सारी दुनिया को मालम था, खेर, बिहार के सुनिल कुमार जी मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको, पेज दीजे हमें 55454 पर, आप हमारा ये शो बिग FM के ओफिशल यूट्यूब चैनल पर भी सुन सकते हैं, और फेस्बुक पर मुझे से कॉन्टैक्ट करने के लिए मेरा ओफिशल फेस्बुक पेज है, facebook.slash सुहाना सफर विद अनुकपूर झाल